ॐ अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मह्यं ददान्ति स्वपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरोः श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधाकृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगत्पते गोपेश गोपिका कान्त राधाकान्त नमस्तुते। तप्तकाञ्चन गौराङ्गी राधे वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्येव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौरभक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। नमो विष्णुपदाय कृष्ण। हरे कृष्णा। आप सभी भक्तों का स्वागत है कृष्ण लीला का छठे दिवस में। आज हम लोग श्रीमद् भागवतम के दसवें स्कंद के अध्याय क्रमांक नौ का चर्चा करेंगे। नौ और दस, इन दो अध्यायों में, अध्याय क्रमांक नौ और अध्याय क्रमांक दस, इन दो अध्यायों में भगवान के दिव्य दामोदर लीला का वर्णन हुआ है। किस प्रकार से माता यशोदा यशोदा ने दामोदर भगवान को उखल से बांध देती हैं, फिर दूसरे अध्याय में भगवान ने उस उखल के द्वारा दो कुबेर के पुत्रों को कैसे उद्धार करते हैं, इन लीलाओं का वर्णन इसमें हमें प्राप्त होता है। हम उसकी चर्चा करेंगे। अध्याय क्रमांक नौ। <clears throat> सो, हम लोगों ने कल भगवान के कुछ बाल लीलाओं को श्रवण किए। भगवान ने किस प्रकार से अपने ग्वाल मित्रों के साथ मिलकर अलग अलग गोपियों के घरों में जाया करते थे और विभिन्न प्रकार के नटखट लीलाओं को करते थे। उनके भिन्न भिन्न नटखट लीलाओं में से अत्यंत मनोहर लीला था माखन चोरी की लीला, और ये अत्यंत प्रसिद्ध भी था। इसलिए भगवान श्री कृष्ण का एक सुंदर नाम भी पड़ा माखन चोर करके। आ, सारे ग्वाले गोकुल के निवासी भगवान श्री कृष्ण को माखन चोर के रूप में बुलाया करते थे।
गोपियों के साथ अन्य अन्य कई लीलाओं को करते थे। एक बार की तो मजे की बात ऐसी है कि गोपियां तो आकर यशोदा मैया के पास कंप्लेन्स करते थे। हालांकि कंप्लेन्स के बहाने आते थे कृष्ण की लीलाओं को सुनने के लिए, मगर कृष्ण के लिए तो कंप्लेन ही था ना कि ये रोज हमारे घरों में आके चोरी करता है, चोर है, चोरी करता है, चोर है। ये सुन सुन के तो कृष्ण पूरा मैं चोर हूँ चोर हूँ ऐसा सोच रहे थे। एक दिन एक गोपी नंद बाबा के गौशाला में से थोड़ा सा गोबर लेकर जा रही थी उनके घर लीपने के लिए, और अचानक हमारे कान्हा खेलते खेलते खेल रहे थे उधर, उन्होंने उनके नज़र में आ गई वो गोपी। उन्होंने देख लिया कि ये गोपी जो है वो क्या कर रही है, गोबर लेकर जा रही है। कहाँ से? नंद बाबा के गौशाला से। तब कृष्ण ने उनके सामने आ गए, बोले कि हाँ अब बताओ कौन चोर है, रोज तुम लोग आकर मेरे मैया के सामने मुझे चोर करके कहती हो, और आज तुमने मेरे बाबा के गौशाला से गोबर चोरी करके ले जा रही हो। अभी मैं बताती हूँ, बताता हूँ नंद बाबा को और मैया को भी, और पूरा गोकुल वासियों को हम पंचायत बुलाएंगे, फिर हम ये डिसाइड करेंगे कि कौन चोर है, तुम चोर हो या मैं चोर हूँ, हम्म, करके भगवान बोलने लगे। तो अपने मीठी मीठी शब्दों से जब भी बोलने लगे, वो गोपी आ, कहने लगी कान्हा को कि कान्हा कान्हा कृपया बोलना मत, बोलना मत, नंद बाबा को बोलना मत, यशोदा मैया को बोलना मत, सब अगर ये बात अगर सब लोगों को पता लगेगा मेरा क्या इज्जत रह जाएगी, सब लोग मुझे चोर नहीं कहेंगे, हाँ, कहेंगे, कान्हा बोलना मत, बोलना मत, ऐसे वो रिक्वेस्ट करने लगी। ना कृष्ण मानते नहीं, नहीं नहीं, तुम लोगों ने सब मिलकर मेरा कितना इज्जत निकाला, मेरा नाम तुम लोगों ने फेमस कर दिया चोर है करके, हाँ अभी तो मुझे कोई अपना बेटिया भी नहीं देगा ब्याह करने के लिए, हाँ अभी मेरा क्या होगा कि तुम लोगों ने मुझे चोर बना दिया। आज मैं तुम लोग को बताऊंगा और तुम तुम्हारे ना बारे में सबको बता दूंगा। तो गोपी बहुत रिक्वेस्ट करती हैं। तो फिर वो गोपी पूछती हैं कि कान्हा क्या करने से तुम बताओगे नहीं ये बात? फिर सोचते हैं, ठीक है, अगर तुम मुझे माखन की लड्डू दोगे, माखन हाँ, माखन मिश्री की मतलब ऐसे गोल गोल लड्डू अगर दोगे तो मैं छोड़ सकता हूँ, मैं किसी को बताऊंगा नहीं। तो गोपी बोलते अच्छा तुझे माखन खाना है, ठीक है तो मैं माखन देती हूँ तेरे को, बताना मत किसी को ना, ठीक है माखन देना मुझे। फिर बोलते कितना माखन चाहिए? ना जितने लौंडे गो मतलब जितना आ, ऐसे हाथ में जितना गोबर ले जाओगी उतने माखन के लड्डू या माखन के लौंडे मुझे चाहिए, है ना। गोबर के लौंडे होते हैं ना एक एक, ऐसा जितना ले जाओगी उतने माखन के।
जितनी बार ले जाओगे। तो गोपी हंसती है, ठीक है कान्हा, मैं माखन लेकर आती हूँ और मैं गोबर ले जाऊंगी। और फिर गोपी आइडिया लगाती हैं, हाँ गोपी आइडिया लगा के पूछती हैं, कान्हा कैसे पता लगेगा कि मैंने कितना गोबर ली और तुमको कितना मैंने माखन दिया, गिनेंगे कैसे? मैं ऐसा करती हूँ, हाँ माखन से तेरे गाल पर मैं लाइंस खींचूंगी, एक बार लेके जाऊंगी तो एक बार लाइन खींचूंगी, दूसरा ले जाऊंगी तो दूसरा लाइन खींचूंगी, चलेगा? तो वो तो एकदम से एक मासूम बच्चे के जैसा लीलाएं कर रहे हैं ना भगवान। तो तो कृष्ण कहते हैं कि ठीक है चलेगा। तो फिर गोपी क्या करती है, गोबर ले जाती है, माखन देती है और बार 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 भगवान के गालों को वो स्पर्श करती है। गोपी बड़े प्रसन्न होती हैं कि कान्हा को स्पर्श करने के लिए मिल रहा है उसको, कान्हा के गालों को पकड़ने के लिए मिल रहा है करके। और ये हमारे बाल गोपाल तो वो बड़े मासूम के लीलाओं करके वो ऐसा सोच रहे हैं कि आज मैंने गोपी को समक सिखा दिया और उसको ठग लिया मैंने और मुझे माखन मिल गया, ऐसा ये सोच रहे हैं। और उधर गोपी सोच रही है कि आज मुझे इसको स्पर्श करने की जो है सौभाग्य प्राप्त हुआ करके। तो ऐसे बड़े मधुर मधुर लीलाओं को भगवान श्री कृष्ण किया करते थे। एक बार की घटना है, माता यशोदा ने सोचने लगी, रोज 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 सब लोग आकर भगवान का मेरे लाला के बारे में कंप्लेंट्स करते रहते हैं, कंप्लेंट्स करते रहते हैं। तो क्या इस कंप्लेंट्स में कोई सत्यता है? क्या सचमुच मेरे बेटा इन लोगों के घरों में जाकर माखन चोरी करके खाता है? मगर मेरे घर में तो इतने सारे माखन होते हैं, फिर भी वो दूसरों के घर में जाता है। शायद मेरे घर का माखन उसको रुचता नहीं होगा, उसको भाता नहीं होगा, इसलिए वो दूसरों के घरों में जाकर माखन खाता है। ये सोचकर माता यशोदा ने एक दिन वो सोची कि आज मैं खुद से माखन बनाऊंगी और इतना सुंदर बनाऊंगी और मेरे बच्चे को खिलाऊंगी जिसके द्वारा मेरा बच्चा दूसरों के घरों में चोरी करने के लिए नहीं जाएगा। एक माँ तो ऐसा ही सोचेगी ना, उनके घर में इतना होने पर भी बच्चा अगर दूसरों के घरों में जाता है तो फिर बेचारी माँ को कितना इंसल्ट है। तो माँ सोचेगी कि ये न के न प्रकार मेरा बच्चा मेरे घर में रहे और मेरे घर में संतुष्ट होए भोजन इत्यादि करके। इसलिए वहाँ से ये कथा शुरू होती है। नौवां अध्याय। शुकदेव गोस्वामी कहते हैं, एकदा गृहदासीषु यशोदानंदगेहिनी कर्मांतर नियुक्तासु निर्ममंथ स्वयं दधि।
निर्ममंथ स्वयं दधि। निर्ममंथ मतलब मंथन करने लगी स्वयं खुद से। स्वयं शब्द का अर्थ होता है नंदरानी ने खुद दही मंथ रही है। इसका मतलब पहले उसने कभी दही मंथ नहीं रही थी। पहले अभी वो नंदरानी है यशोदा, तो वो क्यों भला दही मंथन करने जाएगी। उनके घर में कितने सारे गोपियां हुआ करते थे जो नंदरानी को, यशोदा मैया को उनके काम काजों में हेल्प करने के लिए, घर के कार्यों में मदद करने के लिए। इसलिए दही दही बिठाना, दही का मंथन करना, माखन निकालना, ये सारे कार्य जो है वो गोपियां करते थे जो घर के नौकर चाकर किया करते थे। मगर माँ ने सोची कि नहीं, आज मैं खुद करूंगी, क्या मालूम ये नौकर चाकर जो ये जो जितने भी गोपियां हैं ये लोग माखन बनाते समय शायद ध्यानपूर्वक नहीं बनाते हैं, स्वादिष्ट नहीं बनाते हैं, इसलिए मेरे बेटे को शायद रुचता नहीं है। माँ के मन में ऐसा भाव आया। हालांकि ऐसा था नहीं। ये जो गोपियां वो तो प्राण लगा के बनाते थे कि कृष्ण खाएंगे उस माखन को करके, इतना ध्यान से बनाते थे। क्योंकि कृष्ण के प्रति आसक्त, कृष्ण के प्रति प्रेम केवल यशोदा और नंद बाबा का ही नहीं, वैसे ही प्रेम सभी गोपियों का और सभी ग्वालों का हुआ करता था। हर एक गोप, हर एक गोपी श्री कृष्ण से वैसे ही प्रेम करते थे। अतः हर व्यक्ति मर मिटते थे कृष्ण के लिए सेवा करने के लिए, कृष्ण को थोड़ा प्रसन्न करने के लिए, थोड़ा सा माखन खिलाने के लिए। हालांकि परंतु कृष्ण को क्यों रुचता नहीं था, वो घर का माखन खाते क्यों नहीं थे? क्योंकि उनको तो दूसरे के घर में डाका डाल के खाने का मजा आता था ना, इसलिए दोस्तों के साथ जो है ना वो चल देते थे दूसरों के घरों में जाकर स्तेयम स्वादु चोरी करके उनको अच्छा लगता था और आनंद आता था खाने में। और दूसरों के ऊपर कृपा करना ये मूल उद्देश्य था। गोपियों का ये इच्छा था कि कान्हा हमारे घर में आए और माखन खाए। इसलिए हमारे घर में भी हमेशा कुछ ना कुछ भगवान जी के लिए रखना चाहिए। यानी हमारे घर में जो कुछ भी बनता है हमें भगवान को अर्पण करना चाहिए। भगवान का इच्छा रहता है कि मेरे भक्त मेरे लिए अपने घर में या मुझे अपना पकवान देंगे, मुझे भोग लगाएंगे। इस प्रकार से जैसे कृष्ण को ब्रज में इच्छा रहता है कि किसी भी घर में जाएंगे तो कृष्ण का इच्छा रहता है कि मेरे लिए माखन रहेगा, मेरे लिए कुछ ना कुछ यहाँ पर रहेगा करके। नहीं रहता था तो फिर वो परे सबको डांटते थे, कचरा डाल देते थे, बच्चों को चिढ़ाते थे और उनको रुला देते थे, ऐसे करते थे। इसलिए घर में रखना चाहिए हमेशा, विशेष रूप से भगवान को हमेशा भोग लगना चाहिए घर में। घर में अगर गोपाल हैं, जगन्नाथ हैं, गौर निताई जी हैं, उनको प्रतिदिन लगाना चाहिए। भक्तों का भाव ऐसा होना चाहिए।
अगर पहली बार घी बनता है तो भगवान को अर्पण करें। पहली बार अगर हमारे खेत में कुछ बनता है तो पहले भगवान को अर्पण करेंगे। अगर कोई सीजन आता है, जैसे आम का सीजन आता है, तो सबसे पहला आम मैं भगवान को खिलाऊं, गोविंद जी के लिए लेके जाऊं, ये भाव घ-, मन में होना चाहिए। मैं सबसे पहला अनाज उगा, चावल आया, तो मैं पहला अनाज जो है, आ, मैं गोविंद जी को लेकर दे के आ जाऊं। आ, पहला अगर, आ, मकाई निकली, पहले अगर कुछ फ्रूट्स निकला, कुछ, आ, फल निकला, आ, वेजिटेबल्स अगर अपने खेत में निकला, तो भाव ऐसा होना चाहिए भक्त का कि पहले जैसे ही निकलता है उसमें से कुछ मात्रा जो है मैं गोविंद जी को लेकर दे दूं, गोविंद जी को अर्पण कर दूं। उसके बाद बेचना या अपने लिए यूज करना, जो भी करना है उसके बाद, पहले तो भगवान जी की सेवा होनी चाहिए। ये भाव हमेशा बनी रहना चाहिए, हम्म, भक्त का। ये कल्चर हुआ करता था, ये कल्चर, हम्म, <laughs> ये कल्चर हमारे उड़ीसा में कौन से हद तक जाता था मालूम है? अब घरों में <laughs> घरों में घर के पीछे अगर वृक्ष होता है तो कोई भी फल होता है उसमें, तो वो तो देवी देवताओं के मंदिर में पहला फल लेकर देते हैं, फिर घर में करते हैं। और जैसे कि अनाज भी उगता है तो ऐसे ही करते हैं। तो घर में मुर्गियां भी पालते हैं <laughs> ठीक है, उड़ीसा में। तो जब ये मुर्गियां पालेंगे तो उस मुर्ग, मुर्गी और मु-, मुर्गा, मुर्गी है ना, तो मुर्गियां जब पालते उसमें से जो मुर्गा अगर होगा, पहला मुर्गा <laughs> उसको भी गांव की देवी को लेके देंगे, नहीं ये पहला मुर्गा है तो ये गांव के देवी को देना है, इसको वहां पर लेके चढ़ाएंगे। मतलब ऐसा एक कल्चर था वहां पर। मतलब ऐसा नहीं करना है कि मुर्गा मुर्गियों को मारना है लेकर, परंतु मैं बता रहा हूं कि ये भाव देखो, बेचारे वो लोग सरल है ना, उनको पता नहीं, ब्राह्मणों ने जैसे भड़काया उन लोगों ने वैसा उनका मति बन गया। इसलिए माता यशोदा ने खुद माखन को माखन बनाने लगी, आ, ये कर रही थी, दही मंथ रही थी। गृहदास एकदा, एकदा शब्द को विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर कहते हैं, एकदा मतलब दिवाली के दिन, कार्तिक महीने में जो अमावास आता, अमावस्या आती है, हाँ, जो दीपावली अमावस्या कहते हैं, उस दिन की बात ही है। उस दिन ही माँ सुबह सुबह सोचने लगी कि आज मैं बनाती हूँ माखन। यशोदानंद गेहिनी, गेहिनी मतलब घर की मालकिन, हाँ, गेहिनी शब्द का अर्थ होता है घर का मालकिन। कर्मांतर नियुक्ता सो, तो बाकी, बाकी स्त्रियां क्या किए, बाकी गोपियां जो लोग माखन पहले बनाते थे उनका ना, उन लोगों को दूसरे काम में लगा दी। कर्मांतर नियुक्तासु, नियुक्तासु नियुक्त की, दूसरे कामों में। वैसे कुछ भक्त ये भी कमेंट करते हैं कि ठीक उसके, उसके आसपास जो ना गो सूर्य पूजा, इंद्र पूजा, इंद्र पूजा आ रहा था, तो इंद्र पूजा की भी बहुत सारे तैयारियां बाकी थी। तो माता यशोदा ने गोपियों को उस काम में लगा दिए, इंद्र पूजा के काम में, और खुद से अपने बच्चे के लिए माखन बनाने के लिए दही का मंथन करने लगी। हाँ, दही मंथन करना आप लोग तो जानते रहेंगे, क्योंकि एक मटके में है ना दही रखते हैं और उसके अंदर एक डंडा रहता है और रस्से से बंधा हुआ रहता है। वो एक और एक रस्से डंडे को बनता है और एक रस्से हाथ में रहता है, उसको ऐसे खींचते हैं। आप लोग देखे कि नहीं? वहाँ पर है गांव में करते हैं आप लोग ऐसा? हाँ? नहीं। अगर ऐसा माखन बनाते हैं और उससे घी बनता है, वो घी अगर यूज करेंगे खाने में तो वो सबसे हृष्ट-पुष्ट होता है, शरीर के लिए बहुत हितकारी होता है। बाकी जो दुकानों में जो घी मिलता है वो खाने से और बीमार ही पड़ सकते हैं और हमारा शरीर खराब हो सकता है। विभिन्न प्रकार की बीमारियां आती है उससे, हाँ, जो दुकानों में मिलता है घी वगैरह। और वो लोग क्या करते हैं मालूम है, दूध से डायरेक्ट उसका क्या बोलते हैं उसको, चर्बी को निकालते हैं, आ, क्रीम, क्रीम को निकालते हैं, फिर उस क्रीम से वो लोग घी बनाते हैं। उसको खाने से क्या होगा मालूम है, चर्बी बढ़ता है, चर्बी उस घी को खाने से। मगर माखन से आ, अगर जो घी बनता है उस घी को खाने से शरीर हृष्ट पुष्ट बनता था। फिर आगे कहते हैं शुकदेव गोस्वामी, यानि यानि ह गीतानि तद्बालचरितानि च दधि निर्मंथन काले स्मरन्ति तान्य गायत। तो माँ यशोदा केवल दही मंथन नहीं कर रही थी, मंथन करने के साथ साथ भी कुछ कर रही थी। क्या कर रही थी? यानी यानी ह गीतानि, वो गा रही थी, गाना गा रही थी, गीत गा रही थी। आप देखेंगे कई बार कोई ना कोई काम में अगर बिजी रहते हैं हम लोग तो गुनगुनाते रहते हैं, कुछ ना कुछ गुनगुनाते रहते हैं। कई लोगों के ऐसे आदत होती है, कोई ना कोई काम में लगे रहेंगे, गुनगुनाते रहेंगे, गुनगुनाते रहेंगे, है ना। पहले ज़्यादा गुनगुनाते थे और आजकल ज़्यादा गुनगुनाते नहीं है, वो कान में घुसा के रखते हैं ईयरफोन को मोबाइल में लगाकर, है ना, और साथ साथ में गुनगुनाते हैं। कई माताएं भी वो कुकिंग करते समय भी गुनगुनाते रहते हैं, कुछ ना कुछ विभिन्न प्रकार के गाना गाते रहते हैं। हमारे भक्त लोग भी गुनगुनाते हैं। हाँ, वो क्या करते हैं, हरे कृष्ण मंत्र को गुनगुनाते हैं या तो कोई भजन को गुनगुनाते हैं, हाँ, कुकिंग करते समय। तो जो भक्त होते हैं वो हमेशा भगवान को याद करते रहते हैं। माता यशोदा कार्य कर रही थी, वो दही मंथन कर रही थी, बहुत मेहनत वाला काम है दही का मंथन करना, मगर दही मंथन करने के साथ साथ में वो गा रही थी। क्या गा रही थी?
गीतानि तद बाल चरितानि जो अपने ही बच्चे का, अपने ही बालक का चरित्र के बारे में गा रही थी। यानी कृष्ण ने अभी तक किन किन लीलाओं को किया, कैसे पूतना को उद्धार हुआ, कैसे शकटासुर मर गया, भगवान विष्णु की कृपा से वो बच गया, किस प्रकार से तृणावर्त उठा लिया था फिर भी उसको बचा दिया गया, किस प्रकार से वो रेंगता है, बछड़ों के पूंछ पकड़ता है, कैसे कैसे दूसरों के घरों में माखन चोरी करता है, ये सारे लीलाओं को माता यशोदा क्या कर रही है, वो गा रही है। तत् बाल चरितानी वो गा रही है, यानी कृष्ण कीर्तन कर रही है। वो कृष्ण के गुणगान करना, कृष्ण की लीलाओं का वर्णन करना कीर्तन कहा जाता है। हम हरे कृष्ण मंत्र का कीर्तन करताल बजा के करते हैं, वो भी कीर्तन, हाँ, समूह रूप से जो करते हैं। और कृष्ण की कथाओं को बोलना, कृष्ण की कथाओं को गाना, कृष्ण के गुणों को गाना, ये भी कीर्तन है। यानी माता यशोदा कीर्तन कर रही थी। दधि निर्मंथन काले स्मरंती तान्य गायत। और, और क्या कर रही थी? दही मंथन कर रही थी, गा रही थी और स्मरंती, स्मरंती का अर्थ होता है स्मरण भी कर रही थी। अभी देखिए वो गाएगी तो कोई ऐसा संगीत को या कोई गीत लिखा हुआ, कोई भजन लिखा हुआ, उसको रट के याद करके तो गा नहीं रही है। वो क्या कर रही है, अपने बच्चे के लीलाओं को याद कर रही है। कैसे जन्म हुआ, नंदोत्सव कैसे मनाए, छह दिनों में पूतना आ गई थी, कैसे इसने बच्चा, सब याद कर रही है और याद कर करके गा भी रही है, याद कर करके गा भी रही है। ये गाना आध्यात्मिक जगत के लिए एक स्वाभाविक ही है, हम लोग नहीं गा पाएंगे ऐसा। हर एक चीज को भजन है, पहले से हम सुने हुए हैं म्यूजिक के साथ, हाँ, तो फिर हम गा सकते हैं, या उसके, अ, स्टैंजाओं को हम याद किए हुए हैं तो गा सकते हैं। मगर ऐसा बना बना के गाना और इतने जल्दी में अब खुद सोच के खुद ग-, बना बना के गाना, ये सबके बस की बात नहीं है। बहुत रेयरली कोई कर सकता होगा भौतिक संसार में, मगर ये आध्यात्मिक जगत में, जगत में ये स्वाभाविक ही कार्य है गाना, क्योंकि आध्यात्मिक जगत में हर एक व्यक्ति जो बोलते हैं ना, वो गीत ही होता है। हमारे जैसा ऐसा कथन नहीं होता है, वो गीत होता है आध्यात्मिक जगत में जो बोलते हैं। कथा गानम नाट्यम गमनमपि वंशी प्रिय सखी। कथा गानम नाट्यम गमनमपि, हाँ, कथा गानम मतलब जो बातें करते हैं, यानी वो उनका गान हो जाता है, वो संगीतमय रहता है। हम्म, वो बोलते हैं तो संगीत के जैसा बोलते हैं।
ये वैकुंठ के लोग होते हैं, है ना। जो बोलते हैं तो संगीत के जैसा बोलते हैं। कौन होते हैं? वैकुंठ के निवासी होते हैं, क्योंकि वैकुंठ में सब लोग बोलते बोलते गाते रहते हैं। इसलिए महाराज जी जब भी प्रवचन करते हैं तो क्या करते हैं? वो गाते हैं। उनका बोली में ही संगीत होता है, उनके बोली में संगीत होता है, मधुरता होती है। ये वैकुंठ के निवासियों का ये गुण होता है, वैकुंठ से आने वाले लोगों का एक गुण होता है। वहाँ के लोग सब गाते ही रहते हैं, गाते ही रहते हैं। कथा गानम नाट्यम गमनम, अगर वो चलते हैं तो वो डांस होता है, नाचने के जैसा, क्योंकि वो इतने प्रफुल्लित रहते हैं कृष्ण के सेवा में, अपने मन को कृष्ण में लगाने के वजह से किसी भी प्रकार के भौतिक चिंता नहीं है। और अगर भौतिक चिंता नहीं है, व्यक्ति प्रफुल्ल रहेगा। प्रफुल्ल रहेगा तो चलते समय भी वो नाचता रहेगा। आप देखो, जब भी हम आनंद में रहते हैं तभी हम चलते हैं ना, तभी उछलते उछलते चलने का मन करता है, हाँ? उछलते उछलते चलने का मन करता है। अगर आप इसको देखना है, हाँ, जो एकदम अच्छे से भक्ति किया है, सोलह माला हो गया, भागवतम क्लास बहुत अच्छे से अटेंड किया और भक्ति के सभी कामों को कर रहा है और किसी का निंदा वगैरह नहीं कर रहा है, मतलब मन भी एकदम से आ, साफ है, आ, तो वैसा भक्त जो है ना हमेशा उत्साही रहता है, हमेशा उत्साही से काम करता रहता है कि उसके चेहरे में प्रफुल्लता रहता है और वो हमेशा इस प्रकार से चलता है, नाचते नाचते चलता रहेगा वो। तो ये आध्यात्मिक जगत है। फिर एक श्लोक में माता यशोदा का सुंदरता का वर्णन करते हैं, माता यशोदा का स्वरूप का वर्णन करते हैं, क्या पहनती हैं, कैसे है, वो सारा चीजें बताते हैं। क्षौमं वासा पृथुकटे तटे बिभ्रति सूत्रनद्धम पुत्र स्नेह स्नुत कुचजुगम जातकंपं च शुभ्रो रज्ज्वाकर्ष श्रमभुज चलत् कंकणौ कुंडले च स्विन्नं वक्रं कबर विगलत् मालती निर्ममंथ। तो भगवान सुखदेव गोस्वामी ने माता यशोदा की सुंदरता के बारे में कहते हैं। वो कहते हैं कि माता माता यशोदा ने जो वस्त्र पहनी है, कपड़ा, वो रेशमी का कपड़ा पहनी है। क्षौमम वासः, रेशमी कपड़ा। रेशमी कपड़ा वो कभी भी अपवित्र नहीं होता है। माँ यशोदा सोची शायद ऐसा कि मेरे बेटे के लिए बना रही हूँ, सुबह सुबह किसी का नज़र ना लग जाए या मेरे कोई असुविधा ना हो जाए या कुछ बुरे छाया ना हो जाए, इसलिए मैं रेशमी कपड़ा पहनती हूँ। ये सोच के शायद उसने रेशमी कपड़ा पहनी। पृथुकटी तटे बिभ्रति सूत्र नद्धम, और वो कपड़ा कैसा था, वो अपने कमर में रस्सी से बांधी हुई थी। मतलब ये सीधा प्रतीत होता है कि गोपी ड्रेस है ना, उसमें लहंगा भी होता है, है ना, ओढ़नी होती है, वो सब होता है, तो उसको बांधना रहता है। सूत्र नद्धम मतलब वो रस्सी से बांधी थी। पुत्र स्नेह स्नुत कुच जुगम जात कंपम च शुभ्रु। हो क्या रहा था, माता यशोदा आ, माखन मंथ रही थी, दही को मंथन कर रही थी, कृष्ण का याद कर रही थी, कृष्ण के बारे में गा रही थी, यानी कर्म कर रही थी भगवान के लिए, स्मरण कर रही थी भगवान के लिए मन से, और कीर्तन कर रही थी मुख से भगवान का। यानी कर्मणा मनसा वाचा तीनों में भगवान की सेवा कर रही थी। ये एक साधक का गुण होना चाहिए, ये एक साधक का कार्य होता है, एक भक्त का कार्य होता है। भक्त को चाहिए कि कर्म, मन, वाणी तीनों से भगवान की सेवा में लगे। आपको पता है हमारे गौड़ीय वैष्णव या वैष्णव आचार्य जो होते हैं, वो सन्यासी जो होते हैं उनको त्रिदंडी सन्यासी कहते हैं, और जो मायावादी सन्यासी होते हैं एक दंडी सन्यासी होते हैं। वैष्णव आचार्य लोग त्रिदंडी सन्यासी क्यों होते हैं? क्योंकि उन्होंने तीन डंडा जो पकड़े हुए हैं उस डंडे से संकल्प किए हुए हैं दृढ़ता से कि कर्म से, मन से, वाणी से कृष्ण की सेवा में हम लगे हैं या लगेंगे करके वो संकल्प लिए हुए रहते हैं। तो ये जो स्तर है माता का, तो बहुत ऊंचा स्तर। हम्म, वैसे माता यशोदा के स्तर के बारे में क्या बात करना, वो ऑलरेडी श्री कृष्ण की माँ है, है कि नहीं? उनकी भक्ति के स्तरों का क्या चर्चा करना। मगर एक साधक के दृष्टि से अगर हम हमारा चर्चा करेंगे तो उस प्रकार से हमको कर्म, वाणी और मन से भगवान श्री कृष्ण की सेवा में लगना चाहिए। माता यशोदा जिस प्रकार से लगी हुई है, हम भी ऐसे कर सकते हैं। हर एक कार्य करते समय इसी प्रकार से कृष्ण की ही चर्चा करना चाहिए। विशेष रूप से परम भगवान के लिए जब भी कुकिंग करते हैं, परम भगवान के मंदिर को साफ करते हैं, फेस्टिवल की सेवा करते हैं, कुछ भी कार्य करते हैं, तो हमें अलग-अलग बातें न करके भगवान कृष्ण के बारे में ही बातें करना चाहिए, भगवान कृष्ण के बारे में ही बातें करना चाहिए। बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है, वही स्मरण करना चाहिए। कुछ नहीं तो बेस्ट है श्रील प्रभुपाद जी का, गुरु महाराज जी का प्रवचन को चालू रखें और कुकिंग करें, ड्रेसिंग करें, भगवान जी का जो भी कार्य करें कि ये चालू रहे। प्रभुपाद जी का लेक्चर या गुरु महाराज जी का लेक्चर चालू रहे, गुरु महाराज जी का कीर्तन चालू रहे, क्योंकि वो हमारे हृदय को परिवर्तन करता है, क्योंकि उनके शब्दों में दिव्यता होती है, पावर होता है। तो यहाँ पर कह रहे हैं पुत्र स्नेह सुत जुग, पुत्र स्नेह स्नुत कुच जुगम जात कंपम च शुभ्रु। तो जिस प्रकार से अपने ही बच्चे के लिए काम कर रही है, अपने बच्चे के बारे में स्मरण कर रही है, तो माता के हृदय में अपने बच्चे के प्रति का प्रेम और बढ़ रहा था, और बढ़ रहा था, और बढ़ रहा था, और बढ़ने के वजह से माता के हृदय में वात्सल्य भाव जना और उमड़ आ रहा था, जिसके वजह से माता के स्तन से दूध जो है वो स्वाभाविक ही चू रहा था। पुत्र स्नेह के वजह से दूध स्वाभाविक ही चू रहा था माता, माता के स्तन से, हम्म, क्योंकि इतना तीव्र प्रेम था अपने पुत्र के प्रति।
हाँ, जात कंपम च शुभ्रु, हाँ, उसमें कंपन भी हो रही थी और वो दूध जो है चू रहा था। रज्ज्वाकर्ष श्रमजुग चलत कंकणो कुंडले च, रज्ज्वाकर्ष और रस्सी को खींच रही थी जोर जोर से, क्योंकि मंथन कर रही है ना, वो रस्सी को खींच रही है, जिसके वजह से कंकणों कुंडले च, माता जी का जो कुंडल है जो कानों में पहनी हुई यशोदा मैया, वो भी हिल रहे हैं, और कंकण जो हाथों में पहनी हुई है वो भी हिल रहे हैं। हाँ, आजकल तो पहनते नहीं है कोई कंकण, हम्म, मगर जो पहले की माताएं होते हैं वो लोग हमेशा हाथों में कंकण पहनते हैं। हम्म, कंकण समझते हैं ना, चूड़ियाँ कहते हैं, चूड़ियाँ पहनते हैं। एक नीति शास्त्र के अनुसार अगर कोई विवाहिता स्त्री अगर हाथों में चूड़ी नहीं पहनती हैं और माथे में सिंदूर नहीं रखती हैं, हाँ, और मंगलसूत्र नहीं होता है, तो उसके पति का आयु घटेगा, वो जल्दी मर जाएगा। और अगर कोई लड़की विवाहिता नहीं है, मतलब विवाह से पहले पिता के घर में रहती है ना, अगर उस समय वो चूड़ी नहीं पहनती है तो उसके पिता का आयु घटेगा। हम्म, इस शास्त्रों में बताया गया ये सब बातें। कौन मानता है आजकल, है ना, हाँ, कोई नहीं मानता है ये सारा चीज़ों को। हाँ, तो आजकल घड़ी पहनेंगे, फ्रेंडशिप बैंड पहनेंगे, हाँ, वो सब फ्रेंडशिप बैंड, ये बैंड वो बैंड पहन के पहन कर ही, हाँ, सबका बैंड बज जाती है। इससे अच्छा है कि क्या पहनना चाहिए, चूड़ियाँ पहनना चाहिए लड़कियों को। हमारा एक टीचर हुआ करते थे, संस्कृत टीचर, तो टीचर हम, हम लोग जा-, क्लासेस में जाते थे, संस्कृत टीचर देना, अब कुछ पढ़ाते थे करते थे, गलती से अगर उनका आंख किसी बच्ची के, हाँ, क्लास में, हमारे जो क्लासमेट्स होते थे नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ में, तो अगर बच्ची के हाथ पे गई और उसके हाथ में अगर चूड़ियाँ नहीं है तो उसको पढ़ाना और पूछना तो दूर, पहले मारेंगे उसको <laughs> हाथ दिखा हाथ दिखा, चटक चटक मारेंगे, पहनी क्यों नहीं चूड़ियाँ, ऐसे करके मारेंगे। इसलिए वो बच्चियाँ पहनते थे नहीं हमारे क्लास में, वो क्या करते थे, वो लेकर आते थे साथ में, जब भी संस्कृत क्लास चालू होगा उससे पहले पहन लेंगे सब लोग, और फिर संस्कृत सर चले जाएंगे, फिर सब निकाल देंगे। <laughs> ऐसे ऐसे किया करते थे वो लोग। हम्म। तो माता यशोदा के हाथों का कंकण जो है और कुंडल जो है वो हिलडुल रहे थे। स्वर्णम वक्रम कबर विगलत मालतिम निर्ममंथ, और उनके माथे में, चेहरे पे पसीना छूट रहा था। हम्म। स्वर्णम वक्रम कबर विगलत, वक्रम मतलब मुखमंडल में, हम्म, मुखमंडल में पसीना छूट रहा था, पसीना छूट रहा था, बूंदे बूंदे बूंदे, है ना। अगर आप मेहनत करेंगे, परिश्रम करेंगे तो पसीने निकलते हैं ना, मेहनत की पसीना। <laughs> और ऐसा मेहनत करना चाहिए भगवान के लिए। हा? हम लोग ऐसा नहीं करते। कबर बिगड़त मालती निर्ममंथम, और अपने केशों में जो बाल हैं, उनका जो माता यशोदा के जो वेणी है, उसमें वो मालती का फूल लगाई हुई थी। मालती का फूल था, मगर मालती का फूल हो क्या रहा था मालूम है? वो नीचे गिर रहा था। भक्त बहुत सुंदर उदाहरण कहते, मतलब इसको तुलना करते हैं इस, इस दृश्य को। देखो दृश्य को याद करो, माँ यशोदा दही हांडी में है, मंथन कर रही है, भोर भोर दूसरे लोग उठे भी नहीं है, कान्हा सोया हुआ है अपने कमरे में, कोई देखे ना उससे पहले मैं मंथन कर ली कर, कर लूं करके वो कर रही है। चूल्हे में उधर दूध बिठाई हुई है, पद्मगंधा नामक गाय के दूध को वो बिठाई। ऐसे सौ गाय होते थे नंद बाबा के, नौ, नौ लाख गायों में से जो एकदम स्पेशल पद्मगंधा जाति के गाय कहते थे उसको। वो गाय कोई भी दूध नहीं पिएंगे, कोई, कोई भी घास नहीं पिएंगे, वो, वो एकदम चुन चुन के उन्हीं घासों को खाएंगे जिससे उनके दूध सुगंधित होता है। उन गायों में एक क्वालिटी हुआ करता था, और वो दूध केवल कान्हा के लिए जाएगा। हाँ, वो दूध केवल कान्हा के लिए। कृष्ण के लिए हमेशा स्पेशल चीज होना चाहिए, नंबर वन चीजें कृष्ण के लिए होना चाहिए हमेशा। हम्म, कई बार हम देखते हैं जब ये अपना खाने के लिए जब भी लाना है तो चुन चुन के देख कर एकदम अच्छा अच्छा खरीद कर लेकर आएंगे कोई भी चीज का। अगर दान देना है, मंदिर में देना है, भगवान का देना है कि उठा के ले जाए, ले जाएंगे कुछ भी। हम्म, कई बार देखता हूं ऐसे लोगों को मैं। नहीं, जो दी बेस्ट होता है वो कृष्ण का, उसके बाद जो है वो हम यूज कर सकते हैं। इसलिए वो पद्मगंधा जाति की जो स्पेशल गाय होते थे वो दूध जो है कृष्ण के लिए जाता था, वो दूध कृष्ण के लिए ऐसा। तो कृष्ण माता यशोदा दूध भी पहले सुबह ही दो के उसको चूल्हे पर बिठाई हुई थी और इधर मेहनत कर रही है, परिश्रम कर रही है माता। कर्मणा मनसा वाचा, कर्म से मन से वाणी से भगवान की सेवा में लगी हुई है। और जब भी माँ गा रही थी, एक भक्त कहते हैं जब भी माँ गा रही थी तो गाने के साथ साथ बजाना भी चाहिए ना कोई, तो जो हाथों का कंकण है, का मतलब चूड़ियां है, वो ऐसे रुणझुण रुणझुण कर रहे थे मानो कि करताल की आवाज हो। और जो मंथन हंडी है कि हंडी के अंदर दूसरा जो डंडा रहेगा वो डंडा भी उसके अंदर जब भी घर घर आवाज आता है ना, उसका घर घर आवाज और ये चूड़ियों की आवाज, ये सब जो है ताल दे रहे थे माँ यशोदा की गाने के साथ साथ में। ऐसा लग रहा था वातावरण जो है। भक्तों का भी मतलब आ, सोच जो है, आ, तुलना जो है इतना सुंदर रहता है।
है ना। और फिर उधर स्तनों से दूध चू रहा था, माथे में आ, आ, मतलब पूरे मुख में पसीना छूट रहा था। आ, दूर से दिया के जब ये लाइट है ना किरणें आ रहे थे, ऐसा लग रहा था कि मोतिया है उनके मुख में, चमक रहे थे पसीने के बूंदे। और उस टाइम पर बालों का फूल जो है वो नीचे गिर रहा था। अभी देखो बेचारी मेहनत कर रही है, हिल रही है, जोर जोर से जोर जोर से रस्सी को खींच कर। अभी हिलेंगे तो बाल का फूल तो नीचे गिरेगा ही ना। मगर वो भक्त कहते हैं कि बालों का फूल क्यों गिर रहा है मालूम है? क्योंकि बालों का फूल शर्मा गए थे। बेचारे बालों का फूल क्यों शर्माए? इसलिए शर्मा गए कि हाय हाय माता यशोदा कितना कृष्ण के लिए सेवा करती हैं, कर्मणा मनसा वाचा से कृष्ण की सेवा में लगी हुई है बेचारी सुबह उठ के। ऐसे कृष्ण के भक्त के माथे में चढ़ के रहने का हमारी योग्यता नहीं है, हमें तो ऐसे भक्त के चरणों में रहना चाहिए। ये सोच के फूल क्या कर रहे हैं, वो गिर के माँ के चरणों में जा रहे हैं। फूल ऐसा सोच रहे हैं, फूल ऐसा सोच सकते हैं, क्यों नहीं सोच सकते हैं? आध्यात्मिक जगत है, आध्यात्मिक जगत में हर एक वस्तु चिन्मय होता है, उसमें प्राण होता है। भौतिक जगत में जड़ वस्तु होता है, यहाँ का कोई फूल ऐसे बात नहीं कर सकता है, ऐसा सोच नहीं सकता है, मगर आध्यात्मिक जगत में हर चीज जो है ना चिन्मय होने के वजह से ऐसा सोच सकते हैं। इसलिए वो झड़ रहे थे नीचे। जो भी व्यक्ति, चाहे वो बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, स्त्री हो, पुरुष हो, अगर इस प्रकार से निष्कपट भाव से श्री कृष्ण की सेवा में ऐसे मेहनत कर रहा है, पसीना छुटा के कर्म मन और वाणी से, उस व्यक्ति का पैर छूना चाहिए, उसका चरण धूलि लेना चाहिए। मायने नहीं रखता है कि वो अपने से एज में छोटा है कि एज में बड़ा है, पहले कृष्ण भक्ति में आया कि बाद में कृष्ण भक्ति में आया है, कोई भी हो सकता है, मगर वो कृष्ण के भक्त हैं। हाँ, अगर वो सही से कृष्ण भक्ति में लगा हुआ है, उसका पैर छूना चाहिए, उसके चरणों में गिरना चाहिए, प्रणाम करना चाहिए। फूल ऐसा सोच रहे हैं, इसलिए निर्ममंथ कबर बिगड़त मालती, मालतियों का फूल जो है वो गिर के माता यशोदा के पैरों में जा रहे हैं, ऐसा कह रहे हैं। ताम स्तन्य कामम असाध्य मथनिम जननीम हरि ही गृहीत्वा दधिमंथानम नसेदत प्रतिमावहन प्रीतिमावहन। ऐसे माँ जब भी सेवा करती हैं, भगवान उठ के उठ गए और उनको ताम स्तन्य काम, ताम कृष्ण को, है ना, किसको? कृष्ण को।
अभिलाष आसाध्य मथनिम जननीम हरि। तो भगवान को दूध पीने की इच्छा हो गई, स्तनपान करने का इच्छा हुआ। काम शब्द का अर्थ होता है इच्छा, स्तन्य काम मतलब दूध पीने की इच्छा। अभी प्रश्न उठता है तो भगवान तो आत्मा राम है ना, उनको तो किसी भौतिक चीजों से इच्छा नहीं होती है। उनको भूख लगना, भूख न लगना, दूध देंगे तभी वो खुश रहेंगे, नहीं देंगे तो दुखी हो जाएंगे, ये तो है नहीं। भगवान तो परम ब्रह्म तो ना आत्मा राम होते हैं। हाँ, वो किसी भी वस्तु को उनको जरूरत नहीं रहता है भौतिक संसार से। मगर यहाँ पर भगवान का स्तन्य काम, दूध पीने की इच्छा हुई, कामना हुई। काम मतलब कामना, इच्छा, यहाँ पर इच्छा जागृत हुआ भगवान के मन में। इसलिए उन्होंने उठे। एक बच्चा अगर उठता है तो सबसे पहले क्या करता है? अपनी माँ को ढूंढता है। माँ वहां थी नहीं, और उठ के अपने खाट से उतर कर देखते हैं तो वहां पर दही मंथन कर रही है। तो आंख मलते मलते आ गए वहां पर अपने मैया के पास। मगर मैया यशोदा ने उनको देखकर कुछ नहीं बोली, कुछ भी बोली नहीं। थोड़ी देर खड़े रहे, ऊं करने लगे। माँ सुन नहीं रही है, वो अपना दही मंथन कर रही है। तो दही मंथन करने का डंडे को पकड़ लिए भगवान, जोर से पकड़ लिए। माँ खींच रही है रस्सी को तो हिल नहीं रहा है, तो माँ ने रस्सी छोड़ दी। फिर भी कुछ बोली नहीं, गोद में ली नहीं। क्या करता है ये देखते हैं करके। कभी कभी माँ ऐसा करती है ना, देखती है बच्चा क्या करता है आगे, है ना। तमांकमारूढ़म अपायनम स्तनम स्नेहास्नुतम स्मे सस्मितमीक्षिति मुखम अतृप्तमुत्सृज्य यवेन सायया वृत्सिच्यमाने पयसी त्वधिश्रिते। तभी उन्होंने क्या किया, माँ ने तो कुछ किया नहीं, रस्सी छोड़कर बैठ के देख रही थी क्या करेगा करके, मगर भगवान ने माता के गोद में चढ़ गए। तमांक रूढ़, हाँ, तमांक रूढ़ मतलब माता के गोद में चढ़, आरूढ़ हो गए, अपने से जाके आरूढ़ हो गए और उनका अधिकार जो है माता के स्तन को खोलकर और पीने लगे, दूध पीने लगे। माँ यशोदा देख रही थी। पहले तो माँ यशोदा मुस्कुराने लगी कि मेरे बच्चे को ताकत भी आ गया थोड़ा थोड़ा, क्योंकि वो डंडे को पकड़ लिए। और अभी वो देखे कि वो सम, वो अपने दूध पीने के लिए जाके माता के गोद में बैठ गए। तो यहाँ पर फिर बाद में हुआ यूं, जब ये दूध पीने लगे, माँ यशोदा दूध पिला रही है, भगवान प्रसन्नता से दूध पी रहे हैं। अचानक उधर चूल्हे में जो दूध बिठाई हुई थी, उस चूल्हे में जो दूध बिठाए तो उसमें उफान आने लगा। उफान समझते हैं ना, उफान आने लगा। चूल्हे में उफान क्यों आया दूध में? तो एक भक्त कहते हैं बड़ा सुंदर तरीके से, वो कहते हैं कि दूध भी सोचने लगा, जैसे फूल सोच रहा था ना, वैसे दूध भी सोचने लगा। दूध सोच सकता है क्या? सोच सकता है, आध्यात्मिक जगत में सोच सकता है, यहाँ नहीं सोच सकता है।
आध्यात्मिक जगत में दूध सोच रहा था। एक्चुअली सब सभी लोग अपना अपना सोचते हैं। जैसे कि माँ जब भी माखन बना रही थी दही मंथन करके इतना प्रेम से, तो माता के स्तन का दूध सोचने लगा था। माता के स्तन, वो ये सोचने लगा कि ये माखन इतना अच्छा बना रही है कि कान्हा ये माखन खा के पेट भर जाएगा तो हमें नहीं पिएगा, इसलिए वो कांपने लगी थे, कांपने लगे थे और दूध चुआने लगे थे। और जब भी कान्हा अभी दूध पीने लगे माँ यशोदा के, तो तभी क्या हुआ, उधर चूल्हे में बैठा हुआ दूध वो उफान आने लगा। वो चूल्हे में बैठा हुआ दूध ये सोचने लगा कि ये हो, मैं कितना तपस्या कर रहा हूं, कितना तपस्या कर रहा हूं, इसके लिए कर रहा हूं कि कृष्ण आएंगे और मुझे सेवा में लगाएंगे, मैं कृष्ण की सेवा में लगूंगा और पिएंगे कृष्ण मुझे। और मैं देख रहा हूं ये तो माता यशोदा की दूध पी रहे हैं, पी रहे हैं, पी रहे हैं, और माँ यशोदा पिला रही है, पिला रही है, पिला रही है। ना माँ यशोदा का दूध खत्म हो रहा है, ना कृष्ण का पीना बंद हो रहा है। ये तो पी पी के संतुष्ट हो जाएंगे, फिर हमको इतना तप तपस्या करके क्या फायदा। तपना मतलब तपस्या करना ना। अगर हम तपस्या कर करके कर करके कर करके जल जल के अगर कृष्ण हमको पिएंगे नहीं तो हम क्यों तपस्या करेंगे। और ये शरीर रख के भी क्या फायदा, अगर ये शरीर कृष्ण की सेवा में लगेगा ही नहीं, तपस्या करने के बाद भी कृष्ण स्वीकार ही नहीं करेंगे, तो फिर ये शरीर रह के क्या फायदा। चलो हम चूल्हे के अंदर घुस के मर जाते हैं करके दूध उफान आने लगा चूल्हे में घुसने के लिए। <laughs> कितना सुंदर मतलब विचार है। हाँ। तो माँ यशोदा ने देखा कि चूल्हे में उफान आया दूध में, तो दूध पीने वाले कृष्ण को छुड़ा के बिठा दी वहां पर, वो चली गई दूध बचाने के लिए। जब भी माँ यशोदा चूल्हे के दूध बचाने के लिए गई, वो चूल्हे उफान आने वाला दूध वापस अंदर चला गया, शर्मा गया वो। वो दूध ऐसे सोचने लगा कि ओहो मैंने कितना गड़बड़ी कर दिया। मैं जब भी उफान आने लगा, माँ यशोदा ने कृष्ण को नीचे रख के आ गई, कृष्ण की सेवा में बाधा हो गया। माँ यशोदा कितना सुंदर सेवा कर रही थी और मैं बाधा बन गया। कभी भी किसी भी भक्त के सेवा में बाधक नहीं बनना चाहिए। हमें सेवा करना चाहिए, मगर अन्य भक्त के सेवा को कभी छीनना नहीं चाहिए, उसकी सेवा में बाधा नहीं देना चाहिए। हमें प्रसन्न होना चाहिए कि वो सेवा में लगा हुआ है करके, हमें प्रसन्न होना चाहिए। अगर हमारे पास एक्सपर्टी है उनसे भी ज़्यादा, हम उनको बता सकते हैं कि इस प्रकार से और अच्छा कर सकते हैं करके, ना कि हट हट तेरे से नहीं होने वाला है करके, ऐसे नहीं करना चाहिए। उस व्यक्ति को हटाना नहीं चाहिए वहां से। तो चूल्हे में दूध वापस चला गया, मगर यहाँ पर कृष्ण को अच्छा नहीं लगा, माँ यशोदा उसको छोड़ के चली गई करके। संजात कोप स्फुरितारुणाधरम संदस्य दद्भिर दधिमंथ भाजनम भित्त्वा मृषाश्रु दृशदस्नामरहो जघास हेयंग वमंतरम गतः। भगवान कृष्ण को बहुत गुस्सा आने लगा। अरे मैंने दूध दूध पी रहा था इतना अच्छा, मेरा पेट भरा नहीं था, मुझे अच्छा लग रहा था, माँ ने मुझे सॉरी भी नहीं बोला, कुछ भी नहीं बोला, थोड़ा सा दूध बचाने के लिए मुझे ऐसे ही बिठा के चली गई, यानी मेरा कोई मेरा कोई वैल्यू नहीं है यहाँ पर। नौ लाख गाय है फिर भी थोड़े से दूध के लिए इतना लोभी कैसे बन गई मेरी माँ। उनको अच्छा नहीं लगा भगवान को, क्योंकि माँ ने उसको सॉरी भी नहीं बोली, सॉरी बेटा मैं थोड़ा अभी आ रही हूँ, कुछ नहीं बोली, नीचे बिठा के चली गई। भगवान ने सोचे कि अच्छा तो नौ लाख गाय होने पर भी, इतना सारा दूध दही होने पर भी तू थोड़ा सा दूध बचाने गई, अब मैं बताता हूँ तेरे को। उसने क्या वहाँ से एक पत्थर उठाए और वो दही हांडी के नीचे मार के फोड़ दिए उसको, दही बहने लगा। ये कथा हम सब जानते, दही बहने लगा और फिर वो डर गए कि ओहो आज माँ मुझे मारेगी क्योंकि दही मैंने हांडी तोड़ दिया। तो जाके एक कमरे के अंदर छुप गए। माँ यशोदा वापस आकर देखती है दही हांडी टूटा हुआ है। तो माँ यशोदा गुस्सा नहीं करती है, मुस्कुराती हैं, ये सोच कर कि मेरे बच्चे को गुस्सा भी आने लगा, मेरे बच्चे को गुस्सा भी आने लगा और उसके बुद्धि भी चल रहा है, चालाक भी है कि दही हांडी के नीचे से मारा है, आवाज़ नहीं आएगा करके। खाली जगह पे मारने से तो आवाज़ आएगा ना, नीचे मारेंगे तो आवाज़ नहीं आएगा। तो आवाज़ न करके हांडी को भांग तोड़ दिया। मगर पता लग गया था कहाँ छुपा हुआ है, क्योंकि दही के ऊपर चलते चलते गया था ना, पैरों का निशान था। देखो छुपने के लिए जा रहे हैं और उनको पता भी नहीं कि उनका पैरों का निशान भी है, ऐसे चोर है वो। माँ यशोदा जो है बोली कि नहीं इसको दंड देना पड़ेगा क्योंकि इसने आज मेरे घर में ही डाका डाला। माँ यशोदा ने डंडा लेके जाकर देखती हैं, वो छुपे हुए क्या करेंगे, वो दूसरा माखन जो बासी माखन पहले का रखा हुआ था ना, वो माखन खा रहे थे। राधा गोविंद महाराज जी कहते हैं कि वो इसलिए माखन खा रहे थे कि वो सोच रहे थे तू दही हांडी तोड़ दिया, बासी माखन खाऊंगा, बीमार गिरूंगा और तुम्हारा पैसा भी खर्च करवाऊंगा। <laughs> भगवान ऐसा बोल ऐसा सोच रहे थे माँ के लिए। और माँ यशोदा जब भी देखी वो बंदरों को बुला के माखन खिला रहे थे। तो माता यशोदा जो है डंडा को देखकर भगवान डर जाते हैं, वहां से वो दौड़ने लगते हैं। माँ यशोदा उनके पीछे पीछे अन्वंचमा अन्वंचमानाम जननी बृहत्सलम, वो उनके पीछे पीछे दौड़ दौड़ने लगती हैं। ये पहली बार ऐसी लीला होता है भगवान कृष्ण का अभी तक। माता यशोदा कभी घर से बाहर नहीं निकलती थी और ऐसा दौड़ने की बात तो कभी नहीं करती थी। और नंदरानी है वो क्यों बाहर जाएगी। और आज पहली बार, क्या क्या पहली बार यशोदा बाहर निकली, दौड़ने लगी सबके सामने। तीसरी बात तो ये इंपॉर्टेंट है कि सबसे इंपॉर्टेंट बात ये कि कान्हा को मारने के लिए दौड़ा रही है। जो कितना लोगों ने कंप्लेन किए, थक गए, कभी भी उसके कंप्लेन को मानती नहीं थी, मगर आज खुद नंदरानी उसको मारने के लिए दौड़ रही है।
सब ब्रजवासी देख रहे हैं, गोकुलवासी देख रहे हैं, आज पड़ेगी कान्हा को बराबर। कुछ लोग कह रहे हैं अरे बेचारा कान्हा का तो आज हो, हाँ, कल्याण हो जाएगा। सब लोग ऐसे ऐसे सोच रहे हैं। कुछ कुछ वृद्ध गोपियां कह रहे हैं जो सदा जाने दो ना, बेचारा कितना मासूम है, रो रहा है, डर गया है, छोड़ देना। नहीं नहीं, आज इसको नहीं छोड़ूंगे, आज इसको दंड देना ही पड़ेगा। माँ यशोदा जिद पकड़ ली, दौड़ने लगी, दौड़ने लगी, वो दौड़ रहे हैं, माँ यशोदा भी दौड़ रही है। अंत में माता यशोदा के शरीर थोड़ा मन भारी था, वो चल नहीं पा रही थी, दौड़ नहीं पा रही थी, थक गई बेचारी। भगवान बार बार पीछे मुड़ के देख रहे, रो रहे जोर जोर से, डर के मारे कि मारेगी मेरे को करके। भगवान ने अंदर से सोचा कि मेरी माँ कितना मेहनत कर रही है बेचारी। हाँ, वो पीछे से बोल रहे थे कान्हा पकड़ में आ जाना, क्यों भाग रहा है। कान्हा सोचे कि वो माँ बहुत मेहनत कर रही है। भगवान जब तक खुद उनकी कृपा नहीं होती है तब तक उनको कोई पकड़ नहीं सकता है। अपने प्रयास से कोई कृष्ण को पकड़ नहीं सकता जब तक कृष्ण की कृपा नहीं होती है। तो भगवान पकड़ में आ गए और माँ यशोदा ने पकड़ लिया। जैसे ही पकड़ ली, दूसरे हाथ में डंडा था, एक हाथ से पकड़ी तो और जोर जोर से रोने लगे, सिसिकियां लेकर, है ना। हम लोग दामोदर अष्टकम में भी सुने हैं सारा चीजों को, हाँ, रुदंतम मुहुर्नेत्र युग्मम रुजंतम। तो रोने लगे, दोनों आंखों को मसल रहे थे। माँ यशोदा सोची मेरे बच्चा डर गया, तो डंडे को फेंक दी और डंडे को फेंक देने के वजह से उनका रोना थोड़ा कम हुआ, फिर भी रो रहे थे। माँ यशोदा बोली कि आज तेरे को मैं बांधती हूँ, हाँ, बहुत बदमाश हो गया तो दूसरों के घरों में डाका डालता था, मेरे घर में भी आज तूने परेशान किया। ऐसे सोचकर माँ ने क्या किया, उसको बांधने के लिए सोचे। तो बांधने के लिए जब सोची, क्यों क्यों बांधने के लिए सोची, क्योंकि गलती किए थे भगवान ने, कृतागस मतलब गलती करना, तो उस गलती के लिए उनको दंड देना जरूरी है। दंड नहीं देंगे तो और आगे जाके और और बदमाश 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 बन जाएगा। इसलिए बच्चों को प्रेम तो करना चाहिए, मगर उनके गलतियों पर उनको दंड भी देना चाहिए, सुधारना चाहिए। कभी कभी कुछ लोग ज़्यादा भावुक होकर बोलते हैं कि हाँ बच्चों को नहीं मारना चाहिए, गलती हो गई तो समझाना चाहिए प्रेम से। नहीं, एक उम्र होता है, हाँ, जब भी टीनेज में जाते हैं ना उनको मार सकते हैं, और टीनेज से पहले उनको प्रेम कर सकते हैं, है ना, फिर ताड़न कर सकते हैं। फिर बाद में जब भी टीनेज क्रॉस कर जाते हैं, हाँ, अठारह उन्नीस के होने लगते हैं, उसके बाद फिर मार नहीं सकते उनको, उसके बाद फिर उनको प्रेम से बता सकते हैं। हाँ, पिताजी को फ्रेंड जैसा अपने बेटे को बोलना चाहिए, माँ अपने बेटी का मित्र बन जाना चाहिए, उसको समझाना चाहिए, उसके बाद मार नहीं सकते। तो जो उम्र होता है मारने का, टीनेज जो बोलते हैं, उसमें उसको दंड दे सकते हैं और देना भी चाहिए ताकि उसका डर बना रहेगा बड़े होने पर भी। तभी कृष्ण को जो है माता यशोदा बांधने के लिए प्रयास की। तद्दाम बध्यमानस्य स्व अर्भकस्य कृतागस वो अपने बच्चे को बांधना चाहती थी क्योंकि उसके बच्चे ने गलती किया था। गलती क्या क्या था? क्योंकि इसी वो गलती इसलिए किया, कृतागसंतम प्ररुदंतन प्ररुदंतमक्षिणी कसंत मंजनी मक्षिणी स्वपाणिनाम। यशोदा के द्वारा पकड़े जाने पर भगवान अधिक डर गए थे, तो इसलिए वो मारने ला, वो बांधना चाहती थी क्योंकि ये दूसरा और गलती ना करे। एक्चुअली बांधने के पीछे उद्देश्य तो ये था कि मेरा बेटा डर के कहीं भाग ना जाए घर छोड़ के, अभी बहुत डरा हुआ है, इसलिए बांध देना चाहती थी ताकि वो अपना काम कर सके, वो इधर पड़ा रहे, कहीं जंगल में भागेगा नहीं, वो शांत हो जाएगा, फिर वो गोद में ले लेगी, ऐसा सोच रही थी यशोदा। इसलिए वो बांधने के लिए सोची कहाँ बांधूंगी कहाँ बांधूंगी। तब तक माता यशोदा को उखल दिखाई पड़ने लगा। उखल को देख के माँ यशोदा सोची ये भी सबसे बड़ा खल है। <laughs> उखल जो है ये भी बड़ा खल है, मेरा बेटा खल है, ये ये उखल भी खल है, दोनों खल है, क्योंकि ये चोरी करता है ना, ये उखल के ऊपर चढ़ चढ़ के चोरी करता रहता है। तो ये उखल को लेकर आई, उखल के पास लेकर गई और पहले अपना बालों को बांधने वाला रस्सी था, केश बंध कहते हैं, वो केश बंध को निकाल के उसको बांधने के लिए प्रयास की। जब ये बांधने के लिए प्रयास की तो थोड़ा छोटा हो गया, मतलब कम पड़ा। कम पड़ा तो अड़ोस पड़ोस को मतलब अपने घर का दूसरा रस्सी लेकर आई और उसको जोड़ी, जोड़कर फिर बांधी तो देखा तो कम पड़ा, दो उंगली, द्व द्वय उंगल द्वय उंगलो न्यूनम भूतेन संदधेन्यश्च गोपिका, उनको दो उंगली कम पड़ रहा था। तो उनके घर के सारे रस्सी खत्म हुआ, अड़ोस पड़ोस के भी रस्सी मांगी, सारे गोपियां धीरे धीरे इकट्ठा हो गए। उधर धूप सर पे आ गया, सुबह से लेके दोपहर हो गया, बंध ही नहीं रहे हैं, वो रो रहे हैं रो रहे हैं, सुख सुख कर रहे हैं। माँ यशोदा बांधने के लिए प्रयास कर रही है, उनका जितना भी रस्सी जोड़ रही है दो उंगली कम पड़ रहा है, दो उंगली कम पड़ रहा है, सब परेशान हो गए। कुछ गोपियां कह रहे हैं कि यशोदा तेरे बेटे के भाग्य में बंधन नहीं लिखा है, छोड़ दे उसको। कुछ गोपियां कहते कि नहीं यशोदा छोड़ना मत इसको, बड़ा बदमाश हो गया है, इसको बांधना ही चाहिए, इसको बांधना ही चाहिए, दंड नहीं देंगे तो आगे जाकर और बदमाश हो जाएगा। माँ यशोदा किसी का कुछ नहीं सुन रही, तो एक ही काम था कि बच्चे को बांधना पड़ेगा, नहीं तो भाग जाएगा कहीं, इसलिए वो रस्सी जुटाने लगी हुई है, रस्सी लेके आओ। गोपियां रस्सी ला ला के दे रहे थे, कुछ गोपियां हंसकर जो है ना ताली बजा के कह रहे थे कान्हा आज तेरे को बराबर पड़ेगा, रोज तू छुप जाता था माँ का पल्लू लेकर ना, आज तेरे माँ को समझ में आया जब तू उसी के घर में डाका डाला, हमारे घर में डाका डालता था तो समझ में नहीं आ रहा था तेरे माँ को। ऐसे ऐसे करके कई अलग अलग गोपियां अलग अलग बातें कर रहे हैं, मगर भगवान की ऐश्वर्य शक्ति जो है वो उमड़ आया था बाहर। भगवान की अनंत शक्तियां हैं, भगवान की ऐश्वर्य शक्ति बाहर आया था। वो ये बताना चाह रहा था मैया को कि यशोदा मैया, आपको पता है आप किसको बांधना चाहते हो, कैसे बांध सकते हो, क्योंकि ना नाचांतर बहिर्यस्य ना पूर्वम ना पिचापरम, इनके अंदर ना कुछ है, ना बाहर कुछ है, ना आगे कुछ है, ना पीछे कुछ है, ये तो एकदम अनंत है। आप अनंत को कैसे बांधना चाहती हो? यह ऐश्वर्य शक्ति है भगवान का। दूसरा भगवान का इच्छा शक्ति, क्योंकि माँ यशोदा कह रही थी कि तेरे को बांधूंगी, तेरे को खेलने नहीं दूंगी बच्चों से। भगवान ने जिद पकड़ ली कि मैं बंधूंगा ही नहीं, तू खेलने क्या नहीं देगी, मैं बंधूंगा तब ना तू खेलने नहीं देगी, बंधूंगा ही नहीं जा। भगवान का इच्छा ही नहीं हो रहा था बंधने के लिए। और उधर ऐश्वर्य शक्ति जो है वो भी अपना ऐश्वर्य दिखा के बोल रहा था तू कैसे बांध सकती है, ये तो स्वयं भगवान है, पूरा संसार उनमें है, उनको बांधना मतलब संसार में रस्सी घुमाना, ऐसे कैसे रस्सी है कि जो पूरे संसार को ही बांध दे, ये नहीं हो सकता है। मगर माँ यशोदा का भी जिद कम नहीं था। माँ यशोदा अपना प्रयास त्यागी नहीं, छोड़ी नहीं। एक भक्त कहते हैं कि दो उंगली कम क्यों पड़ रहा था, इसलिए कम पड़ रहा था कि आगे जाके नल और कुबेर के, नल कुबेर और मणिग्रीव करके दो कुबेर पुत्रों को उद्धार करने वाले थे, इसलिए वो पहले से इंडिकेशन दे रहे थे कि दो उंगली। एक भक्त कहते हैं कि दो उंगली इसलिए कम पड़ रहा था कि एक होता है भगवान की कृपा शक्ति जो अभी प्रकट नहीं हुई थी, और दूसरा है भगवान की ऐश्वर्य शक्ति जो अभी प्रकट होके वो दिखा रही थी कि बांध नहीं सकते हो करके। एक और भक्त कहते हैं कि भक्त का प्रयास और भगवान की कृपा, ये दो उंगलियां हैं। जब भक्त का प्रयास पूरा होगा तभी भगवान का कृपा हो जाएगी। तो इसलिए माता यशोदा का प्रयास जारी था, जारी था, जारी था। दोपहर हो गया, धूप आ गया, घर का कामकाज जैसे कि वैसे पड़ा हुआ। आज नंदरानी को क्या हो गया, जिद पकड़ रखी है सब। और उस टाइम पे कुंती महारानी भी उधर गई हुई थी अपने भाई के घर पे। कुंती महारानी वसुदेव जी का बहन है ना, पृथा है ना, वो भी आई थी। वो भी ये दृश्य देख रही थी कि यशोदा क्या कर रही है। और कुंती महारानी ऐश्वर्य को जानती हैं, ये कृष्ण कौन है वो अच्छे से जानती है, परम भगवान है करके। कुंती महारानी तो आश्चर्य से देख रही थी कि प्रभु हो क्या रहा है, आपको डरते हैं पूरे यमराज, सारे यो लोकपाल, और आपको ये है यशोदा बांध रही है, वो केवल खड़े होके देख रही है, वो कुछ बोल नहीं रही है। और यशोदा तो बांधने में लगी हुई है, बंधे नहीं। अंत में यशोदा मैया बोली बंध जाना कान्हा, <laughs> क्यों परेशान कर रहा है। तो जब ये प्रयास की, प्रयास की, तो भगवान ने माँ का प्रयास देखकर, भक्त का प्रयास देखकर भगवान की कृपा शक्ति उमड़ आई। तो जब भी भगवान की कृपा शक्ति हो ना, भगवान की सारे शक्तियों का रानी है। जैसे कृपा शक्ति का अधिष्ठात्री राधा रानी है, तो जब भी राधा रानी प्रकट होती है बाकी सारे शक्तियां ठंडा पड़ जाते हैं।
तो भगवान की कृपा, भक्ति शक्ति, कृपा शक्ति जो ना वो राधा रानी है। तो भगवान की कृपा कब प्रकट होती है? जब भी भक्त का प्रयास देखते हैं भगवान कि भक्त प्रयास कर रहा है, प्रयास कर रहा है, प्रयास कर रहा है, सेवा करने के लिए, जप करने के लिए प्रयास कर रहा है, तब भगवान कृपा करते हैं, तब कृपा प्रकट होती है। जब भी कृपा प्रकट हो जाती है तभी बाकी सारे शक्तियां दब जाते हैं, ऐश्वर्य यूं ही चला जाता है, राधा रानी के सामने नहीं टिकेगा। तो भगवान ने देखा मेरे माँ ने बहुत प्रयास किया, तो भक्त का प्रयास पूरा हुआ, तो फिर भगवान का कृपा प्रकट हुआ, तो दोनों उंगली पूरा हुआ और माँ यशोदा ने कृष्ण को बांध दिया वहां पर। वो अपने घर के कामकाज करने के लिए चली गई। बहुत सुंदर बातें भी यहाँ पर बताया गया है। माता यशोदा ने जो ऐसे कार्य किया उसके लिए यहाँ पर शुकदेव गोस्वामी कहते हैं बहुत सुंदर, एवं संदर्शिता ह्यंग हरिणा भृत्य पश्यताम स्ववसेनापि कृष्णेन यस्येदं सेश्वरं वसे। शिवजी, ब्रह्मा तथा इंद्र जैसे महान एवं उच्चस्थ देवताएं समेत यह संपूर्ण ब्रह्मांड भी पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान के बस में है। फिर भी भगवान एक भक्त के दिव्य गुण यह है कि वो भगवान अपने भक्त के वशीभूत हो जाते हैं। हालांकि पूरे संसार उनके अंडर में है, फिर भी वो भक्त के अंडर में चले जाते हैं। ये भगवान का दिव्य गुण है। भगवान ऐसे लीलाओं को इसलिए करते हैं अपने गुणों को प्रकट करने के लिए। दामोदर लीला को भगवान ने इसलिए किया कि भक्ति के गुणों को प्रकट, अपने गुणों को प्रकट, भक्त वश्यता का गुण को दिखाने के लिए लोगों को, और केवल भक्ति के द्वारा ही हाँ, मुझे प्राप्त किया जा सकता है, मुझे वशीभूत किया जा सकता है, ये भगवान बताना चाहते थे संसार को। इसलिए भगवान ने दामोदर लीला किया। ने मे विरंच न भावो न श्रियंप्यंग संश्रया प्रसादम लेभिरे गोपी यतत् प्राप्य विमुक्तिदात। भौतिक जगत से मोक्ष दिलाने वाले पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान, ऐसी कृपा ना तो कभी ब्रह्मा जी, ना शिव जी और ना भगवान के अर्धांगिनी लक्ष्मी जी को भी प्राप्त हुआ जो यशोदा को प्राप्त हुआ। यशोदा महारानी का स्तर देखिए कि ब्रह्मा, शिव, यहाँ तक कि लक्ष्मी जी को भी ऐसा कृपा प्राप्त नहीं हुआ, नहीं हुआ भगवान ने यशोदा के ऊपर जिस कृपा को किया, क्योंकि यशोदा मैया का भक्ति उस प्रकार का था। इस प्रकार से भगवान ने बंध गए और भगवान के भक्त ने बांध दिया। हाँ, इसको फिर आगे कहते हैं, पुरा नारद सापेन वृक्षतां प्राप्तितो मदान नलकुबर मणिग्रीव बाबित ख्यात श्री अन्वितो। शुकदेव गोस्वामी कहते हैं पहले नारद मुनि के द्वारा श्राप दिया गया दो लड़के नलकुबर और मणिग्रीव करके वो वृक्ष बने हुए थे, जावला वृक्ष नंद बाबा के आंगन में। तो भगवान ने उनको उद्धार कर दिया।
इस प्रकार से भगवान बंध गए, भगवान का नाम दामोदर हो गया। अब बंधने के बाद क्या हुआ आगे? बंधने के बाद हुआ यूं, माँ यशोदा अपने काम पे चली गई, बलराम कहीं खेल रहे थे, वो दौड़ते दौड़ते आते हैं, कान्हा कहाँ गया कान्हा, देखे कान्हा बंधा हुआ है, वो रो रहे हैं, बोल रहे हैं कि दाऊ जी मुझे यहाँ से छुड़ा लो। बोलते कौन बांधा? ना माँ यशोदा ने बांध दिया। तो दाऊ जी भड़क गए, जोर जोर से गुस्सा हो गए कि समझ में नहीं आता है ये कान्हा कौन है। माँ यशोदा उधर को, को रसोईया में, रसोई रसोई में है, और बलराम जी उधर इर्द गिर्द जाके कहते हैं कि नहीं समझ में आता है ये कान्हा कौन है, ये स्वयं विष्णु है, ये स्वयं मत्स्य अवतार है, कूर्म अवतार, यही नरसिम्हा है, यही राम है, आपके घर यहाँ पर अवतार लिए हैं। मैं कौन हूं? मैं शेष हूं, एक हुंकार करूंगा तो पूरा संसार को मैं जला दूंगा। तुरंत खोलो कान्हा को, कृष्ण को तुरंत खोलो। माँ यशोदा डंडा लेके बाहर आई, बोले क्या हो गया तेरे को, सारे अवतार मेरे घर में आके यहाँ नाटक करने का था क्या, दूसरों का घर नहीं था तुम लोग को? एक दूंगी कस के। भागे बलराम वहां से। कान्हा कहते हैं कि भाई दाऊ जी, दाऊ जी, कहा है दाऊ जी, मैं नहीं बचा सकता हूँ तेरे को, तेरे को बार बार बोलता हूँ तू मस्ती मत कर, तू ऐसे ऐसे उठ उटपटांग कार्य करता है, मर अभी। चले गए वो, नहीं बचा पाए। माँ यशोदा के कवल से। फिर बाद में भगवान को याद आ गया कि मेरा भक्त नारद ने बोला था कि मैंने इन नलकुबर और मणिग्रीव का उद्धार करूंगा ऐसा, इसलिए भगवान ने क्या किए, भगवान जाकर नलकुबर और मणिग्रीव का उद्धार करते हैं। राजा पूछते हैं, कौन? परीक्षित महाराज। कथ्यतां भगवन्नेतत् तयो शापस्य कारणं यत्तत् विगर्हितं कर्मं येन वा देवर्षेस्तमम्। ये अभी अध्याय क्रमांक अध्याय क्रमांक नौ सॉरी दस, अध्याय क्रमांक दस का शुरू करते हैं, जिसमें नलकुबर और मणिग्रीव का उद्धार की लीला जो है वर्णन किया गया है। कथ्यतांग भगवतन भगवन तयोर शापस्य कारणम, कि वो पूछते हैं कि इनको श्राप क्यों मिला था लड़कों को, कुबेर के बच्चों को। सुखदेव गोस्वामी कहते हैं ये कुबेर के बच्चे जो है ना, रुद्रस्या अनुचरो भूत्वा सुदृप्तो धनदात्मजो, ये बड़े धनी थे कुबेर के बेटे, और साथ साथ में महादेव जी के भक्त लोग थे और महादेव जी के अनुचर थे, इसलिए कैलाश उपवने रम्ये मंदाकिन्या मदोत्कटौ, कैलाश में, कैलाश पर्वत के किनारे जो भी वहाँ पर मंदाकिनी मतलब गंगा जी के किनारे वो लोग वहाँ पर रमण करते रहते हैं हमेशा। मगर कैसे रमण कर रहे हैं? मदोत्कटो, मदो मदोत्कटो का अर्थ होता है अत्यधिक गर्वित अहंकारी, यहाँ पर अहंकार किसके वजह से? धनी, धनी बाप के बेटे हैं इसके वजह से। वारुणिंग मदिराम पीत्वा मदाधुर्नित लोचनम स्त्रिय स्त्रीज नरैर अनुगायद द्विश्चेरतु पुष्पिते बने। वहाँ पर कैलाश के सुंदर वनों में मंदाकिनी नामक उसके जलाशय के तट में औरतों के साथ, स्त्रियों के साथ घूम रहे हैं ये दोनों लड़के, कुबेर के दोनों लड़के। महादेव जी के जगह पे इसलिए घूम रहे क्योंकि महादेव जी के अनुयायी थे और साथ साथ में दारू पी रखे थे। हालांकि देसी दारू नहीं था, दारू दारू देसी दारू नहीं, ये दारू दारू स्वर्ग की दारू, स्वर्ग का दारू था ये। वो हमारे यहाँ का दारू और वहाँ का चीज़ में बहुत अंतर है। तो ये वारुणी को पिए हुए थे और बड़े मदमस्त थे, नशे में थे एकदम से। तो उन लोगों ने क्या कर रहे थे, उस स्त्रियों के साथ वो स्नान कर रहे, वो घूम रहे थे, फूलों के वनों में भ्रमण कर रहे थे। वो भ्रमण करते करते उनको स्नान करने का मन हुआ स्त्रियों के साथ जल के अंदर। तब उन लोगों ने अपने अपने वस्त्र को त्याग कर निर्वस्त्र होके उस पानी के अंदर गए स्नान करने के लिए। स्त्रियां भी गए, स्वर्ग के अप्सराएं, और ये दोनों भी गए। ये कुबेर के लड़के देखो, देवता के लड़के होकर कैसे हरकतें कर रहे हैं। निर्वस्त्र होकर जलाशय में कभी भी स्नान नहीं करना चाहिए, और ये लोग जलाशय के अंदर निर्वस्त्र होकर स्नान करने के लिए उतरे। वो मदांध हो चुके थे। एक तो धनी होने के वजह से उनके अंदर एक बड़ा सा अहंकार था, और दूसरा दारू पीने के वजह से वो अपने आप को भूल चुके थे। ये इसके वजह से वो स्त्रियों के साथ रमण कर रहे थे उस पानी के अंदर, मानो एक हाथी हथनियों के साथ जैसे जल क्रीड़ा करता है, ये वैसे ही वो पानी को उछालते हुए उन स्त्रियों के ऊपर उस पानी में जो है वो स्नान कर रहे हैं। तब हुआ यूं, यदृच्छया च देवर्षि भगवान तत्र कौरव अपश्यन्नारदो देवो क्षिवाणौ समबुद्धयत्। यदृच्छया संयोग बस भगवत इच्छा से कौन आ गए वहां पर? देवर्षि नारद जी आ गए। देवताओं में जो ऋषि हैं वो उस स्थान से होते हुए गुजर रहे थे, कैलाश से होते हुए। नारद जी तो कहीं पर भी पहुंचते हैं ना, कभी भी कहीं पर भी पहुंच सकते हैं, मनयान में जाते हैं। वो नारद मुनि वहां से गुजर रहे थे। ये दैवात ऐसा हुआ।
मगर नारद मुनि जब वहां से गुजर रहे थे, हम्म, तभी जो स्त्रियां थे बिना कपड़े का जो नहा रहे थे, वो स्त्रियां एक्चुअली डर गए और शर्मा भी गए। वो तुरंत बाहर आकर वो अपने अपने वस्त्र को लेकर छुप गए। परंतु ये जो दो लड़के ये दारू पिए हुए थे ना, स्वर्ग के दारू वारुणी पिए हुए थे ना, इसलिए मदमस्त रहे थे, उनको समझ में नहीं आ रहा था, जड़वत थे एकदम से वृक्षों के जैसा कि कौन आया कौन गया, कुछ नहीं फर्क पड़ रहा था। वो लोग वैसे ही उटपटांग कार्य कर रहे थे, स्नान कर रहे थे। तो नारद मुनि इस चीज को देख के सह नहीं पाए। नारद मुनि कहने लगे, क्या कहते हैं? न हन्यो जुषतो जोष्यान बुद्धिं भ्रंशो रजो गुणः श्रीमदादाभिजातस्यार यत्र स्त्रीधूतमा सबः। भौतिक भोग के, देखो नारद जी की बात बहुत इंपॉर्टेंट है, हमको बड़े ध्यान से सुनना चाहिए। कथा तो हम लोग जानते हैं, मगर नारद जी क्या बोलते हैं देखो। भौतिक रोग के समस्त आकर्षणों में से एक है धन के प्रति आकर्षण, सुंदर शरीर और उच्च कुल तथा जन्म तथा विद्वता, इन सब में बुद्धि को अधिक भ्रमित करने वाला है। यदि कोई अशिक्षित व्यक्ति धन से गर्वित हो जाता है तो वो अपना सारा धन शराब, स्त्रियां, जुआ खेलने में आनंद में लगा देता है। देखिए संसार में अहंकार आने वाले कुछ चीजें हैं। कुंती महारानी भी कहती हैं, जन्म ऐश्वर्य श्रुत श्री, सुंदर होने से अहंकार आता है, ऊंचे कुल में जन्म होने से अहंकार आता है, है ना, धन होने से अहंकार आता है, ज्ञान होने से अहंकार आता है। और इन इन लड़कों के पास क्या क्या था? धनी बाप के बेटे थे। धनी बाप के बेटे सब जो होते हैं, लगभग अगर प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिले उनको, वो ऐसे उदपटांग कार्य करते हैं। क्योंकि बचपन से माता पिता उनको इतना लाड़ प्यार देते हैं, जब जो चाहिए जितना चाहिए उतना पैसा उनको देते हैं। वे लोग उन पैसों से करेंगे क्या? अद्भुत अद्भुत पाप कार्यों में लगाते हैं। वो अपने आप को रोक नहीं पाते। माता पिता भी सोचते हैं कि हम अपने बच्चों को प्रेम करते हैं, बेटा और बेटी जो चाहते हैं उनको देना चाहिए, हमेशा खुश रखना चाहते हैं, एक अच्छा पिता बनना चाहते हैं। वे मूर्ख हैं, ये अच्छा पिता का लक्षण नहीं है। अच्छा पिता वह है जो अपने संतान को कृष्ण भावनामृत में बढ़ाता है, इंद्रिय भोग विलासों से दूर रखता है। जो ज़्यादा भोग विलास करने के लिए प्रोत्साहित करता है वो तो नरक का रास्ता दिखा रहा है अपने बच्चे को, यानी वो पिता नहीं है, वो असलियत में शत्रु है। वो माता नहीं है, वो शत्रु है बच्चे का। जो माता जो पिता अपने बच्चे को भोग विलास में लगाना चाहते हैं वो असलियत में शत्रु हैं। बच्चा इस बात को जान नहीं पाता है।
सही माता पिता जो रोकते हैं उनको। तो जब ये धन होता है व्यक्ति के पास और वो धन को उपयोग करने का तरीका अगर किसी साधु से वो सीखते नहीं है, बचपन से सीखते नहीं है, तो उन धन को वो क्या करेंगे, अपने इंद्रिय भोग के कार्य में लगाएंगे। और इंद्रिय भोग के कार्य में क्या होता है, वो धन से गर्वित हो जाते, पहले तो गर्व महसूस करेंगे, अहंकारी हो जाएंगे, फिर वो धन को शराब पीने में, स्त्रियों के साथ घूमने में, जुआ खेलने में, इसी कामों में लगाएंगे। अगर अननेसेसरी खर्च करने के लिए बच्चों को पैसा ना दिया जाए तभी ऐसे कार्यों के लिए नहीं जाएंगे। अगर दूसरे करेंगे तो बोलेंगे नहीं भाई मेरे पास नहीं है, मैं नहीं आ सकता हूँ। हम्म? तो इसीलिए बहुत ध्यानपूर्वक जो है ना बच्चों को संभालना चाहिए। फिर आगे कहते हैं अपने इंद्रियों को बस में करने में असमर्थ धूर्त लोग जो है अपने धन पर कुलीन परिवार में अपने जन्म पर मिथ्या गर्व करते हैं और इतना निष्ठुर होते हैं कि अपने नश्वर शरीर को पालन करने के लिए अजर अमर सोचते हुए बेचारे दीन पशुओं का हत्या कर देते हैं। अपने जीवा को संतुष्ट करने के लिए, अपना शरीर को हृष्ट-पुष्ट बनाने के लिए वो पशु हत्या करते हैं। हम्म। प्रभुपाद जी ने बहुत सुंदर तात्पर्य लिखे हैं, आप लोग पढ़ सकते हैं उसको। फिर कहते हैं नारद मुनि, जीवित रहते हुए मनुष्य अपने आप को बड़ा आदमी, मंत्री, राष्ट्रपति, देवता सोचता है, शरीर से गर्वित होता है, किंतु वो चाहे जो भी हो, मृत्यु के बाद उसका शरीर काट कर मल या खाक में परिणत हो जाता है। यदि कोई व्यक्ति अपने शरीर को क्षणिक इच्छाओं को तुष्टि में लगता है, पशुओं का वध करता है, तो यह जा-, ये जनता कि उसे अगला जीवन में कष्ट भोगना होगा, क्योंकि ऐसे पापी नरक जाना पड़ेगा और अपने कर्म फल भोगना पड़ेगा। अगर इस जन्म में अगर ज़्यादा जी इंद्रियों को भोग करने में लगे हुए हैं, पशुओं को वध करने में लगे हुए हैं, तो हमें नरक में जाना पड़ेगा, नारद मुनि कहते हैं। इस प्रकार से वो शिक्षाओं को देते हैं, उन दोनों बच्चों को बोलते हैं और फिर बोलते बोलते कई शिक्षाएं हैं, आप पढ़ सकते हैं उसको। अंत में नारद मुनि कहते हैं तुम लोग जो हरकतें कर रहे हो ना, ये नारद मुनि का शिक्षा अलग से केवल उसी शिक्षाओं के ऊपर ही चर्चा होना चाहिए, मगर समय नहीं होगा, इसलिए हम लोग उसको केवल दो श्लोक कह के फिर आगे हम बढ़ रहे हैं। तो नारद मुनि उनको कहते हैं क्योंकि तुम्हारा जो हरकतें हैं वो वृक्ष लताओं, वृक्षों के जैसा है। वृक्ष जो है ना ऐसे ही खड़ा रहता है कुछ पहने बिना। हम्म। कोई व्यक्ति अगर ज़्यादा उलग्न रहना पसंद करता है, कम कपड़ा पहनता है, अपना शरीर ज़्यादा शो करना चाहता है, ऐसा व्यक्ति चाहे वो स्त्री हो या पुरुष, वो अगले जन्म में वो वृक्ष बनना, वृक्ष बना दिया जाता है। क्योंकि वृक्ष बन जाने के बाद या पशु बन जाने के बाद है ना, उसको फिर पैंट शर्ट पहनने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, कुछ भी पहनने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही रह सकते हो। प्रभुपाद जी अपने कई तात्पर्य में इस बात को वर्णन करते हैं। इसलिए शरीर हमेशा ढका हुआ रहना चाहिए, लज्जा हमेशा निवारण के लिए कपड़ा पहनना चाहिए। और हाँ तो तो ये हमको शिक्षा मिलना चाहिए, शिक्षा मिलता है। नारद मुनि कहते हैं उन दोनों बच्चों को, तुम लोगों ने वृक्षों के जैसा उलग्न होके ऐसा रहते हो कि तुमको समझ में नहीं आ रहा है, इसलिए जाओ तुम लोग ना वृक्ष बन जाओ, यमलार्जुन का वृक्ष बन जाओ। तो फिर वो बेचारे प्रार्थना करने लगे, रोने लगते हैं, नारद मुनि को पैर पकड़ते हैं। जब भी वो लोग रोते हैं, जब भी वो लोग ऐसे रोने लगते हैं, तभी नारद मुनि फिर उनको बताते हैं कि ठीक है, तुम लोग नंद बाबा के आंगन में वृक्ष बनोगे और वहाँ पर परम भगवान श्री कृष्ण आएंगे, श्री कृष्ण के द्वारा तुम्हारा उद्धार होगा। इसलिए ये दोनों यमलार्जुन के वृक्ष नंद बाबा के आंगन में वृक्ष बने हुए थे। भगवान श्री कृष्ण दामोदर जब भी उखल बंधा हुआ था, कृष्ण को अपने भक्त का बात जो है ना याद आ गया, नारद मुनि का बात। तभी भगवान क्या करते, दोनों वृक्षों के बीच में घुस जाते हैं और फिर उखल लटक जाता है, भगवान खींच के वो, वो वृक्ष को गिरा देते हैं। देखो भगवान खुद बंधे हुए हैं मगर वो दूसरों को जो है बचाना चाहते हैं। महाराज राधाविंद महाराज कह रहे थे कि साधु पुरुष का ये लक्षण होता है कि वो खुद दुखी रहेंगे मगर वो दूसरों को मदद करने के लिए हमेशा प्रयास करते हैं, दूसरों को हेल्प करने के लिए प्रयास करते हैं। कई बार लोग कहते हैं अपने पास रहेगा तब ना देगा, कई बार अपने पास ना होने पर भी प्रयास करता है, वो साधु होता है कि कैसे इन लोग को मदद किया जाए करके। मैं ऐसे अनेक भक्तों को जानता हूँ जो उनके घर में बहुत असुविधा होगा फाइनेंशियली, मगर उनके पड़ोस में या दूसरे भक्तों को जब असुविधा में देखते हैं, वो कहीं से भी अरेंज करके उन भक्तों के लिए वो व्यवस्था कर देते हैं, उनको मदद करते रहते हैं। हालांकि वो बड़े धनी नहीं होते हैं वो लोग, हाँ, वो अपना घर परिवार ऐसे ही बड़े सिंपल तरीके से चलता है, मगर हमेशा दूसरों को मदद करने के लिए तैयार रहते हैं उनके असुविधा होने पर भी। ऐसे भक्त होते हैं, बहुत बड़े महात्मा होते हैं ये लोग असलियत में। भगवान देखिए खुद बंधे हुए दूसरों को बंधन से मुक्त करना चाहते हैं, ये भगवान का गुण है, सबको बंधन से मुक्त वही कर सकते हैं। तो इसको जानकर भगवान क्या करते हैं, साधुनाम समचिंतानाम सुतराम मत्कृतात्मनाम। जब कोई व्यक्ति सूर्य के समक्ष होता है तो उनके आंख, एक मिनट, भगवान कहते हैं, अच्छा वो लोग वो लोग जब भी भगवान ने जब भी उस वृक्ष को गिरा देते हैं तो, तो नलकुबर और मणिग्रीव जो है ना वो प्रकट हो जाते हैं। कुछ खेलते हुए बच्चे देख रहे थे उसको, वो लोग भगवान को प्रार्थना करते हैं और उन्हें भगवान से वो भक्ति की कामना करते हैं।
तो तभी भगवान क्या करते हैं, उन दोनों को कहते हैं, महान संत नारद मुनि अत्यंत कृपालु हैं, उन्होंने आपने अपने साप से तुम दोनों को बहुत बड़ा कृपा किया, क्योंकि तुम दोनों भौतिक ऐश्वर्य के पीछे उन्मत्त होकर अंधे हो चुके थे। यद्यपि तुम दोनों स्वर्ग से गिर चुके, गिरकर वृक्ष बने, किंतु उन्होंने तुम दोनों पर सर्वाधिक कृपा किया। मैं प्रारंभ से ही इन घटनाओं को जानता था। भगवान कहते हैं मैं जानता हूं इस बात को। भगवान की कृपा तभी होती है, इस, इस लीला से एक और भी बात है कि भगवान की कृपा तभी होती है जब भी भक्त की कृपा होती है। भक्त की कृपा के बिना भगवान को प्राप्त नहीं किया जा सकता है। नलकुबर मणिग्रीव को दिखाई पड़ रहा है कि भगव-, भक्त का डांट मिली है, श्राप मिली है, मगर असलियत में भगवान की कृपा है, भक्त की कृपा है। एक, एक प्रभु जी कह रहे थे, बनवाली प्रभु करके, वो हमेशा कहते हैं भक्त का गाली घी की नाली, और जो खाएगा वो ताकतवर होएगा। इसलिए अगर प्रभु जी से अगर डांट पड़ती है हमें सिखाने के लिए, सेवा अच्छा करने के लिए, तो हमारे भक्ति में प्रगति होने के लिए वो चीज़ होता है। जो भक्त ऐसा सोचते हैं, डेडिकेटेड रहते हैं, तो निश्चित रूप से उनको कृष्ण प्राप्त होता है। अगर गुरु के डांट को सुनकर भी जो भक्त, जो भक्त उनके साथ रहता है। नारद मुनि ने इस प्रकार से साप दिया था, मगर नारद मुनि का साप जो है वो उनके उद्धार के लिए था। देखो कृष्ण प्राप्त हुए उनको, है ना। तो इस प्रकार से भगवान ने उनको कृपा किया। फिर भगवान कहते हैं कि हे नलकुबर, नलकुबर मणिग्रीव, अब तुम दोनों अपने घर वापस जा सकते हो, क्योंकि तुम मेरे भक्ति में सदैव लीन रहना, रहना चाहते हो, अतः मेरे प्रति प्रेम उत्पन्न करने की तुम दोनों की इच्छा पूरी होगी और तुम इस पद को कभी भी नीचे नहीं गिरोगे। वो दोनों चाहते थे कि हमको आपका भक्त बना दीजिए, आपके चरणों में रखिए। तो भगवान बोलते ठीक है घर जाओ, परंतु मेरे चरणों में भक्ति हमेशा बनी रहेगी, फिर कभी नीचे नहीं गिरोगे। भगवान एश्योर करते हैं। इत्युक्तो तौ परिक्रम्य प्रणम्य च पुनः पुनः बद्धौलुख बद्धौलुखल मंत्र्य जग्मतु दीर्घमुत्तराम। तभी उन दोनों ने भगवान का परिक्रमा किया और देखते देखते ऊपर अपने लोगों के ओर चले गए। इस प्रकार से भगवान ने नलकुबर और मणिग्रीव का उद्धार किया। भक्ति विनोद ठाकुर जी कहते हैं ये नलकुबर मणिग्रीव भी हमारे अंदर का एक अनर्थ का सूचक है। क्या अनर्थ का सूचक है ना? भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं कि हमारे अंदर धन से उत्पन्न होने वाला अहंकार का सूचक है। हाँ, धन से उत्पन्न होने वाला अहंकार। हमने तृणावर्त की लीला में सुना था कि ज्ञान से उत्पन्न होने वाला अहंकार के बारे में। तृणावर्त की लीला सुनने से ज्ञान से उत्पन्न होने वाला अहंकार जो है वो नष्ट होता है। तो ये नलकुबर मणिग्रीव की कथा अगर हम सुनते हैं भक्तिपूर्वक, तो ज्ञान से उत्पन्न, सॉरी, क्षमा चाहता हूँ, धन से उत्पन्न होने वाला जो अहंकार है वो नष्ट होता है।
हाँ, हम देखे हैं कि धन से उत्पन्न होने से क्या क्या अहंकार होता है। हाँ, इसमें नारद मुनि भी बताते हैं और इसके बारे में हम सब जानते हैं। धन से अननेसेसरी कार्यों को करते हैं, विभिन्न प्रकार के पापों में लग जाते हैं। भक्त के पास भी जब भी धन रहता है वो विभिन्न प्रकार की चीज़ों को खरीदने में विभिन्न अपने आप को मतलब बिजी रख देता है चीज़ों को करने में, भोग विलास में फंसने में। इसलिए अगर नलकूबर मणिग्रीव का कथा को अगर ध्यानपूर्वक सुनते हैं तो भगवान श्री कृष्ण जैसे नलकूबर मणिग्रीव का उद्धार किए, वैसे हमारे हृदय में अगर धन से उत्पन्न होने वाला अहंकार है तो वो धीरे धीरे से वो भी नष्ट हो जाएगा। इस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण से हमें प्रार्थना करना चाहिए कि प्रभु जिस प्रकार से नलकूबर मणिग्रीव का उद्धार करके उनके मति को अपने चरण कमलों में लगा दिए, ठीक उसी प्रकार से हमारे ऊपर भी कृपा करें आपके जन्मदिन के उपलक्ष्य में। जन्मदिन में आप बहुत ही दयालु और बड़े प्रसन्न रहते हैं, तो आप हमारे ऊपर कृपा करें ताकि हम श्रील प्रभुपाद जी के और आपके सेवा में जीवन भर लगे रहें। हरे कृष्णा। इस प्रकार से ये लीला यहाँ पर समाप्त होता है। हरे कृष्णा। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, दामोदर लीला की जय, यमलार्जुन उद्धार लीला की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, आगामी जन्माष्टमी उत्सव की जय। निताय गौर प्रेमानंदे हरि हरि।